at point a on the earth surface the angle of dip is plus 25 degree at point b on the earth surface the angle of dip is minus 25 degree we can interpret that अब ये भी एक इंट्रेस्टिंग क्वेशन है सोचने जैसा कि point a पे हमें angle of dip plus 25 degree दिया है question में और point b पे angle of dip जो है वो minus 25 degree दिया है basic formula क्या होता है 10 delta is equal to bv by bh और bv जो होता है वो क्या होता है या तो sine delta क्या होता है bv by b and cos delta क्या होता है bh by b इन दोनों को divide करेंगे तो यह मिलेगा simple अभी a point side पे delta positive चाहिए अभी देखो इधर भी डेल्टा इधर भी डेल्टा इधर भी डेल्टा इधर भी डेल्टा फॉर्स्ट कॉर्टरण में तो सारे के सारे positive ही होते है तो एक option है कि वो first quarter में हो सकता है first quarter में यानि this is northern hemisphere यह south है यह east है यह west है तो यह जो है वो north side पे है तो इधर तो हो सकता है बरूबर और second quadrant में अगर डेल्टा positive ही है तो second quadrant में भी हो सकता है vertical magnetic field के अगरण angle of D लेकिन second quadrant में है इसका यह negative आ जाएगा cause जो है वो negative होता है 10 जो है वो भी negative होता है लेकिन एक साथ दोनों point एक hemisphere में नहीं रह सकते तो डेल्टा जब negative है तो समझे थर्ड quadrant में है लेकिन third quadrant में तो 10 खुद positive होता है तो third quadrant में नहीं हो सकता डेल्टा नेगेटिव fourth quadrant में है cause positive होता है लेकिन көश positive होता है sign क्या होता है negative होता है तो तभी 10 क्या हो जाएगा Negative हो जाएगा तो जब delta minus 25 degree होगा तब उसे कौनसे quadrant में होना चाहिए बैई fourth quadrant में होना चाहिए मलब southern hemisphere में में होना चाहिए और जब डेल्टा positive होना चाहिए तब वो कहां होना चाहिए first coordinate में होना चाहिए मलब northern hemisphere में होना चाहिए नोगवों सेम बाजु होंगे तो कैसे positive, अगर दोनों same बाजु होते है तो एक positive और DR यर्णी ऊप्टावर वहना नहीज होता है option में A दिया है Northern Hemisphere में B दिया है Southern Hemisphere में ऐसा एक option है तो answer आएगा option 3 ठीक है क्योंकि हमको delta जब प्लस चाहिए तो वह first quarter में ही delta plus हो सकता है और delta जब minus चाहिए तो वह fourth quarter में होगा given case के हिसाप से और यह formula के हिसाप से trigonometry के हिसाप से आप कोई भी देख लो first quarter second third fourth यह positive यह positive आप trial and error method लगाएंगे तो आपको delta जो है positive किदर मिलेगा first quarter में या तो third quarter में और delta negative कहाँ पर मिलेगा second में या तो fourth में लेकिन option के analysis के हिसाप से हमें जो ढूंडना हो तो option number 3 बैठेगा कि first quarter में यानि कि Northern Hemisphere में और fourth quarter में यानि कि Southern Hemisphere में होगा तो यहाँ पर delta positive यहाँ पर delta negative क्योंकि 10 क्या आ रहा है यह mcq में में वो detail में नहीं समझा रहा हूं लेकिन mcq में आप खुछ सोचना है trial और error method से ही वो answer आने वाला हमारा जैसे मैंने कहा कि first quarter में यह delta जो है यह positive आएगा प्लस 25 आएगा इसलिए वो Northern Hemisphere में होगा और fourth quadrant में यह negative आएगा इसलिए वो Southern Hemisphere में होगा ओके